Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ आपके साथ आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन सा वीडियो, जिनके बच्चे के बाल का लंबे हैं या उलझते हैं तो उनके लिए ऐसी कटिंग बहुत अच्छी कटिंग साबित होने वाली है। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और हाँ, अगर आप चैनल पे हैं तो नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलते हैं हम कटिंग की तरफ। तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है? सबसे पहला स्टेप होता है हमें बालों को अच्छे से सुलझा लेना है। अगर बाल ऑयली हैं तो उनको वॉश कर लें, उनको शैम्पू करें, तब जाके कटिंग हमारी नीट और क्लीन होगी। तो यहाँ पे हमने शैम्पू करने के बाद बालों में अच्छे से पानी डाला है कि गीला हो जाए, गीला था ही, बट अगर आपने शैम्पू नहीं किया है तो बालों को अच्छे से गीला करें ताकि हमारी सीजर जो है वो अच्छे से चले और हमारी जो कटिंग है बहुत ही नीट और क्लीन हो। तो यहाँ पे हमने सेक्शनिंग कर लिया है। तो यहाँ मैं बताने वाली हूँ आपको ना कि बिना स्टेप क्रिएट करे हम बालों में कैसे बाउंस ला सकते हैं, कैसे थोड़ा सा step cutting का लुक दिखा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने बिल्कुल भी स्टेप डिवाइड नहीं किया है, ईयर टू ईयर पार्टिंग किया है और उसमें हमने सेक्शनिंग पिन लगा दिया है ताकि हमारा जो सेक्शन है वो बिल्कुल नीट और क्लीन रहे। फिर हमें यहाँ पे लेंथ ज़्यादा नहीं काटनी है, लेंथ छोटी बिल्कुल भी नहीं करनी है। सिर्फ बच्ची की प्रॉब्लम ये थी कि इनको ना कॉम्बिंग करने में थोड़ी दिक्कत होती थी, काफ़ी हेल्दी बाल हैं तो स्कूल जब बच्चे जाते हैं तो इतना टाइम नहीं रहता है। तो अगर ऐसे प्रॉब्लम से आप भी जो है आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो ये कटिंग बहुत ही अच्छी होने वाली है। थोड़ा ध्यान से देखिएगा, मैं बहुत ही इजी वे में इसको बता रही हूँ। तो पीछे के बालों में मैंने बिल्कुल भी स्टेप नहीं करा है, सिर्फ एक पतली पतली हमें लेयर दे देनी है। लेयर भी वो हमारी ऊपर से नीचे की तरफ रहेगी, यानी हमारा जो सेक्शन है वो एकदम सीधा सीधा रहेगा। और हाँ, अगर बाल आपके मोटे हैं तो सेक्शन बिल्कुल पतले पतले रखिए, उतने ही सेक्शन आपको रखना है जितना कि आपके फिंगर में एडजस्ट हो पाए। तो इस तरह से हमने फर्स्ट लेयर को हमने forty five sorry first layer को हमने ट्वेंटी फाइव डिग्री एंगल पर काटा, उसके बाद सेकंड लेयर को हमने थर्टी फाइव डिग्री एंगल पे काटा, उसके बाद हमारी थर्ड लेयर को हमने नाइन्टी डिग्री एंगल पे काटा। अगर आपको और नीड है कि हमारे स्टेप थोड़े और ऊपर तक जाएं तो आप एंगल का मेजरमेंट थोड़ा बढ़ा सकते हैं। देखिए, मैंने बहुत ईजी तरीके से जो है कटिंग की है। ऊपर से नीचे हमें सीधा सीधा बालों का इस जो है सेक्शनिंग करनी है और सेक्शनिंग बिल्कुल भी पिंस वगैरह नहीं लगाना है, सिर्फ आपके फिंगर में वो एडजस्ट होने चाहिए, उतने पतले लेयर आपको लेना है। और उसको तीन स्टेप या चार स्टेप जैसा आप चाहें उसको कटिंग कर सकते हैं।
ऐसे बालों में ना बाल बिल्कुल भी नहीं जाएँगे आपके और आपका जो एक बाउंसी है और एक कॉम्बिंग, जैसे कि बाल अगर लंबे और मोटे होते हैं तो बहुत फंसते हैं और इतना टाइम हमारे पास कहीं ना कहीं नहीं होता है हमारे बच्चों के पास कि वो बालों को इतना जो है टाइम दे पाएँ। तो ऐसे में आप पोनी भी आपका लुक अच्छा नहीं आ रहा है तो ऐसी में ये कटिंग बहुत अच्छी होने वाली है। तो ये ईजिली कॉम्बिंग भी हो जाएगी और पोनी में भी स्टेप बहुत अच्छे बाउंस क्रिएट होंगे। तो ऐसी कटिंग आप अपने बच्चों के बालों में करवा सकते हैं, इसमें बिल्कुल भी झंझट नहीं है और फटाफट ये कटिंग हो जाने वाली है। अगर आप थोड़ा सा नॉलेज हो आपको होगा पार्लर का तो या कटिंग का, तो ये कटिंग आप अपने बच्चों को खुद ही काट सकते हैं घर पे। मैंने बहुत इजी वे में बताने की कोशिश की है। जी हाँ, तो इस तरह से हमने थोड़ा सा एंगल जो है बढ़ा के ऊपर तक चढ़ा के काटा है ताकि पोनी बहुत अच्छे बाउंस में आए और पोनी बहुत अच्छी लुक में नज़र आए और कॉम्बिंग भी बहुत अच्छी आपकी चले। बाल ऊपर से तो हल्के होंगे बट नीचे आपके बाल की लेंथ और जो है बाल की जो क्वांटिटी है वो बिल्कुल भी कम नहीं होगी। एक्चुअली में जब हम step cutting करते हैं तो ऊपर हमारे बहुत ज़्यादा बाल चले जाते हैं, बट इस तरीके में यकीन मानिए आपके बाल बिल्कुल भी नहीं जाएँगे और एक इजी तरीका हो जाएगा आपको पोनी बनाने का। I hope ये कटिंग आपको ज़रूर से ज़रूर यूज़फुल होने वाली है और पसंद आने वाली है। अगर आपको ये कटिंग पसंद आए और यूज़फुल लगे तो प्लीज़ हमारे कमेंट सेक्शन में जाके हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये कटिंग आपको कैसी लगी। तो मैंने यहाँ पे कटिंग कंप्लीट कर दी है, उसके बाद हमें थोड़ा-थोड़ा देख लेना है, रीचेक कर लेना है और बालों को एक शेप दे देना है। आप वो चाहे यू शेप दे सकते हो या बी शेप दे देते हो, दे सकते हो। तो हम आगे की तरफ चलेंगे। आगे जो हमारा बाल है वो देखिए बहुत सारा लंबा बाल है, तो हमें फेस के अकॉर्डिंग बच्चे के ऊपर जो भी अच्छा लगे वैसे हमें कटिंग देनी है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हल्का सा एकदम लाइट लेयर दिया था ताकि बुरा ना लगे और ईजिली वो पोनी में चला जाए और आगे अगर निकालना चाहे तो कान के पीछे तक चला जाए। मैंने एकदम लाइट लेयर दिया है, बहुत डीप लेयर नहीं दिया है। ये बच्चों के अकॉर्डिंग कटिंग है। तो इस तरीके से आप बच्चे से परेशान हैं, बच्चे के बाल से परेशान हैं, तो ये कटिंग ईजिली से आप करवा सकते हो या कर सकते हो। ये देखिए फिर हमने जो आगे के लेयर है वो पीछे के लेयर में हमने मर्ज करने की कोशिश की है कि वो अच्छे से मर्ज हो जाए और बिल्कुल भी हमारी कटिंग कहीं से अलग थलग ना दिखे। तो इस तरह से आपको काट लेना है और सारे बालों को कॉम्बिंग करते हुए पीछे की तरफ ले जाना है और वहाँ पे एक बार रीचेक ज़रूर कर लीजिएगा कि कहीं आपके बाल छूटे तो नहीं हैं। ये देखिए एकदम से मर्ज हो गया और पता भी नहीं चल रहा है कि आगे से लेयर दिया है या पीछे से लेयर, लेयर दिया गया है।
आई होप ये वीडियो आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं जो कटिंग बता रही हूँ वो किस तरीके की कटिंग है। और ये देखिए पीछे बाउंस भी कितना अच्छा आया है। बाल तो बिल्कुल छोटे हुए नहीं हैं, तो बस दो तीन इंचेज बाल गए हैं लेंथ इनकी। इनको इतना ज़रूरत है कि इतने ही इनके बाल जाएं और पोनी बहुत अच्छे से, बहुत दो मिनट में, जैसे कहते हैं ना दो मिनट में फटाफट हेयर स्टाइल कंप्लीट हो जाए बच्चे का। क्योंकि इतना भागा दौड़ी में ना इतना ज़्यादा काम, इतने ज़्यादा टाइम नहीं होता है बच्चों के पास कि अच्छे से वो बालों को जो है अपने रख रखाव में टाइम दे पाएँ। तो ये बहुत इजी वे है और बाल भी खूबसूरत लगेंगे और बाल भी आपके जाएंगे नहीं। तो आगे भी हमने पीछे राइट सेक्शन का, राइट हैंड का भी मैंने कटिंग कर दिया है। ये कटिंग कंप्लीट होने के बाद आपको एक बार रीचेक ज़रूर कर देना है। रीचेक करने का आ, मतलब ये होता है कि कहीं आपके बाल छूटे तो नहीं हैं या नॉट की वजह से लंबे तो नहीं हैं। तो अच्छी कटिंग का मतलब है कि आप एक बार रीचेक ज़रूर उसको दीजिए ताकि आपका जो कटिंग है, जो कटिंग का प्रॉपर शेप है वो अच्छे से दिख सके। देखिए यहाँ पे कटिंग हो गई है कंप्लीट और थोड़ा सा हमने बाल यहाँ पे गीला है तो हम थोड़ा सा ड्राई करके चेक करेंगे क्योंकि जो टेक्सचर होता है वो चेंज हो जाता है ड्रायर में। तो ये देखिए ये ड्रायर करने के बाद हमने बहुत हल्का सा ड्रायर दिया था और एकदम नेचुरल तरीके से देखिए ये पोनी का कितना अच्छा लुक आएगा जब ये बच्ची पोनी करेगी। आई होप ये वीडियो आपको ज़रूर से ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलिए। Thank you, bye bye, take care.